सो, दोस्तों आ चुके हैं एक नई video के साथ में एक धमाकेदार video के साथ में। दोस्तों ढेर सारे हमारे पास कमेंट्स आ रहे थे कि सर एक ऐसा हमें एक zero balance account बताइए जिस अकाउंट को हम घर बैठे open कर सकें हमको ब्रांच जाने की ज़रूरत ना पड़े लेकिन उस अकाउंट में कोई भी किसी भी प्रकार की कोई लिमिटेशन देखने को ना मिले उसकी अच्छी खासी आपको लिमिट भी मिल जाए बैलेंस की कोई भी रिक्वायरमेंट ना हो बैलेंस उसमें मेंटेन करने की ज़रूरत ना पड़े। अगर आप एक ऐसा एक zero balance account open करना चाहते हैं तो इस video को आपको कंटिन्यू देखना होगा क्योंकि आज की इस video में हम एक ऐसा account open करने का पूरा आपको process बताने वाले हैं, जहां पर आपको एक रुपया भी मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अच्छी खासी आपको लिमिट देखने को मिल जाएगी और किसी भी प्रकार का कोई भी हिडन चार्जेस आपको देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। साथ ही दोस्तों जैसे आप account open करेंगे तो इस अकाउंट में आपको वीडियो केवाईसी की फैसिलिटी भी प्रोवाइड कराई जाती है, यानी कि घर बैठे वन इस अकाउंट को आप open कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पर account open करने के 10 या 15 दिन के अंदर अंदर इसकी welcome kit आपके घर पर सेंड कर दिया जाएगा, जहाँ पर आपको एक डेबिट कार्ड और चेकबुक देखने को मिल जाएगा। उसके बाद में इसकी मोबाइल बैंकिंग को भी शुरू कर पाओगे और गूगल पे, फ़ोनपे, पेटीएम जैसी एप्लीकेशन को भी बड़ी आसानी के साथ में आप यूज़ कर पाओगे। जी दोस्तों आपने बिल्कुल ठीक सुना है। आज की इस video में हम AU small finance bank में जीरो बैलेंस एक सेविंग्स account open करने का पूरा कंप्लीट process जानने वाले हैं। video दोस्तों काफ़ी यूजफुल है, बस आपको video को पूरा देखना है, हो सके तो video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना है। तो चलिए फिर हम फटाक से video को शुरू कर लेते हैं। सो दोस्तों अगर आपको एक best zero balance account open करना है तो आप AU small finance bank में आप ये वाला account open कर सकते हो, जो account open करने का हम आपको पूरा process बताने वाले हैं। ये एक तो पहली बात आपको सेविंग अकाउंट मिलता है, दूसरी बात है कि यहाँ पर zero balance account मिलता है, कोई भी रुपया आपको मेंटेन करना नहीं पड़ता है। ठीक है, account open करने के लिए इस पेज पर आएंगे, इस पेज का लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। देख सकते हैं कि अप्लाई फॉर सेविंग अकाउंट, यहाँ पर अगर आप account open करते हैं तो जो मंथली आपको इंटरेस्ट मिलेगा वो 7.25% का इंटरेस्ट देखने को मिल जाएगा। अब account open करने के लिए दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर एक कॉलम मिलेगा कि आपके आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक होगा वही मोबाइल नंबर इस कॉलम में टाइप करेंगे और एरो के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर का वेरिफिकेशन किया जाएगा तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड करी जाएगी, वो ओटीपी आप इस कॉलम में फिल कर देंगे तो पेज ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट हो जाएगा। सो दोस्तों इसके बाद में देख सकते हैं यहाँ पर आपको पैन नंबर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आप अपने पैन नंबर को इस बॉक्स में टाइप करेंगे और इसके बाद में कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सो दोस्तों इसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पर पैन नंबर का कॉलम मिल जाएगा, तो इस कॉलम में अपने पैन नंबर को टाइप करेंगे और जैसे ही दोस्तों आप पैन नंबर को टाइप करेंगे तो आपका पैन कुछ इस तरीके से सक्सेसफुल वेरीफाई हो जाएगा और इसके बाद में कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और आपके पास यदि पैन कार्ड नहीं है तो आप ये नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। हम यहाँ पर कंफर्म करेंगे। Then इसके बाद में दोस्तों देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर आधार और वर्चुअल नंबर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो इस कॉलम में आप या तो आप अपना आधार नंबर टाइप कर दीजिए या तो फिर आप अपना वर्चुअल नंबर टाइप कर दीजिए। हमारे केस में हमारे पास आधार नंबर है तो आधार नंबर हम टाइप करेंगे, इस बॉक्स पर चेकआउट करेंगे और गेट आधार ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
अब जो आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड करी जाएगी, वो ओटीपी इस कॉलम में फिल करेंगे और पेज रिडायरेक्ट हो जाएगा। सो इसके बाद में देखेंगे कि आपके आधार कार्ड के अकॉर्डिंग जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो यहाँ पर आपको सब कुछ यहाँ पर पूरा प्रोसेस आपको देखने को मिल जाएगा। एड्रेस, नाम, जन्मतिथि, ये सब कुछ यहाँ पर ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। पेज को स्क्रॉल डाउन करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है कि आपकी शादी हो चुकी है या नहीं, यानी कि मैरिटल स्टेटस का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप सिंगल हैं तो सिंगल सेलेक्ट करेंगे, मैरिड हैं तो मैरिड सेलेक्ट करेंगे। और इसके बाद में यहाँ पर इस कॉलम में मेल आईडी को टाइप करेंगे। मेल आईडी को टाइप करने के बाद में सबमिट डिटेल के सेक्शन पर क्लिक करेंगे। सो इसके बाद में फैमिली इन्फॉर्मेशन फिल करनी होगी। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपका फादर नाम का आ जाएगा। साथ ही दोस्तों इस कॉलम में मदर नेम को टाइप करेंगे। ये सब कुछ फिल करने के बाद में यहाँ पर एक आपको ऑप्शन मिल जाता है नॉमिनी ऐड करने के लिए। अगर आपको भाई यहाँ पर नॉमिनी अपने अकाउंट में ऐड करना है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे और नॉमिनी का रिलेशन, नॉमिनी का नाम, नॉमिनी की डेट ऑफ बर्थ, नॉमिनी का एड्रेस फिल करेंगे। अगर आपको नॉमिनी नहीं ऐड करनी है इस केस में आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसके बाद में डायरेक्ट आप यहाँ पर सबमिट डिटेल्स के सेक्शन पर क्लिक करेंगे। सो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपको कम्युनिकेशन एड्रेस आपका शो हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं। अब अगर इस केस में यहाँ पर हम आपको बता दें कि अगर आपका कम्युनिकेशन एड्रेस दूसरा है और आधार एड्रेस दूसरा है तो आप दूसरा एड्रेस आपको यहाँ पर फिल करना पड़ेगा। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर हमारा एड्रेस सेम है तो हम यहाँ पर नहीं क्लिक करेंगे और हम यही एड्रेस पर हमारा जो इसकी वेलकम किट होगी वो भी सेंड करी जाएगी। अगर आपका दूसरा एड्रेस है तो दूसरा एड्रेस आप फिल कर सकते हैं, वरना अपडेट एड्रेस के सेक्शन पर क्लिक करेंगे। सो इसके बाद में दोस्तों देखेंगे यहाँ पर आपका ऑक्यूपेशन का सेक्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारी कैटेगरी आपको मिल जाएंगी, जैसे प्राइवेट नौकरी है या फिर खुद की दुकान है, स्कूल है, कॉलेज है, बेरोज़गार हैं, ठीक है, ये सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो इनमें में से जो भी आप हों वो सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर इसके बाद में देखेंगे एम्प्लॉय डिटेल का सेक्शन मिलेगा, क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर इस केस में दोस्तों हमने ऊपर स्टूडेंट सेलेक्ट कर रखा है तो यहाँ पर ऑटोमेटिक स्टूडेंट आ चुका है, तो हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर आपसे आपकी जो एनुअल इनकम है वो पूछी जाएगी, तो आपकी एनुअल इनकम कितनी है, आप सालाना कितने पैसे कमा लेते हो वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। तो सेलेक्ट कर लेंगे और इसके बाद में फाइनली सबमिट डिटेल के सेक्शन पर क्लिक करेंगे। सो अभी तक जो पूरी इन्फॉर्मेशन आपने फिल करी है वो सारी इन्फॉर्मेशन आपके सामने आ जाएगी। तो यहाँ पर इसे आप रीड भी कर सकते हैं, पेज को स्क्रॉल डाउन करेंगे। अगर सब कुछ आपकी पूरी इन्फॉर्मेशन सही है तो कंफर्म डिटेल के सेक्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि आपका ब्रांच का सेक्शन देखने को मिल जाएगा। तो जहाँ पर आपके एरिया में ब्रांच अवेलेबल होगी आपके एड्रेस के अनुसार ऑटोमेटिक ब्रांच सेलेक्ट हो जाएगी। सो इसके बाद में दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ इस तरीके से चूज़ द अकाउंट का सेक्शन देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ पर अपने अकाउंट टाइप को सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे दोस्तों देख सकते हैं कि हमारे केस में जो हम AU small finance bank में account open करने वाले हैं वो दोस्तों देख सकते हैं कि AU digital savings account होगा, ज़ीरो बैलेंस टोटल अकाउंट मिल जाएगा। यहाँ पर इंश्योरेंस कवर भी मिल जाता है, 25% का डिस्काउंट भी मिल जाता है अगर आप एनुअल लॉकर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम इस अकाउंट को सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर आपसे कुछ फंडिंग करने के लिए बोला जा रहा है, वैसे कोई भी यहाँ पर फंडिंग की रिक्वायरमेंट नहीं है। आप सौ रुपये फंडिंग कर सकते हैं, एक हज़ार रुपये फंडिंग कर सकते हैं, पाँच हज़ार रुपये फंडिंग कर सकते हैं। आप चाहो तो यहाँ पर कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख लीजिए कि नो मिनिमम फंडिंग रिक्वायर्ड, ठीक है। तो अगर आपको फंडिंग करनी है भाई तो आप कर सकते हो, वरना स्किप के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। देन सक्सेसफुल इसके बाद में दोस्तों देखेंगे एडिशनल सर्विस अगर आपको एनेबल करना है, जैसे 101 मोबाइल बैंकिंग को एनेबल करना है, वर्चुअल पेमेंट एड्रेस को एनेबल करना है, और साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो डेबिट कार्ड मिलेगा उसके भी आप यहाँ पर चार्जेस दे सकते हैं, और यहाँ पर यहाँ पर 25 पन्नों की चेकबुक भी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। सो यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे। सो अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस आपको देखने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पर आपको वीडियो के वाई सी के प्रोसेस को फॉलो करना पड़ेगा। इसके लिए दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इंटेट वीडियो कॉल क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर वीडियो केवाईसी करने के लिए भाई आपके पास पैन कार्ड भी, ओरिजिनल पैन कार्ड भी होना चाहिए, एक ब्लैंक पेपर और एक पेन होना चाहिए। सो इसके बाद में यहाँ पर कुछ इस तरीके से पेज हमारा वीडियो केवाईसी के लिए रिडायरेक्ट हो जाएगा, और यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से नाम वगैरह सब कुछ आ जाएगा। यहाँ पर वीडियो केवाईसी के प्रोसेस करने के लिए यहाँ पर आपको अलाउ करना होगा, और इसके बाद में click here to start video KYC के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपकी वीडियो केवाईसी स्टार्ट हो जाएगी और वीडियो केवाईसी जैसे कंप्लीट हो जाएगी आपके यहाँ पर अकाउंट की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और आप मोबाइल बैंकिंग भी शुरू कर सकते हैं। इसकी वेलकम किट 10 से 15 दिन के अंदर आपके घर पर सेंड कर दिया जाएगा। सो दोस्तों अभी जो आपने पूरा प्रोसेस देखा है एक AU small finance bank में zero balance account open करने का हमने कंप्लीट और लाइव प्रोसेस आपको दिखा दे कि कैसे आपको account open करना है। देन इसके बाद में बस आपको वीडियो केवाईसी को कंप्लीट कर लेना है। 10 से 15 दिन के अंदर वेलकम किट भी आपके घर पर सेंड कर दिया जाएगा। ये पूरा प्रोसेस हमने आपको इस वीडियो में बताया है। अगर आपके अब भी कोई मन में डाउट है तो आप comment करके पूछ सकते हो, हम आपको रिप्लाई ज़रूर देंगे। सो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।